Ajay Devgn आजकल अपनी मूवी golmaal again के प्रमोशन में लगे हुए हैं। इस comedy मूवी फ्रेंचाइजी में वे चौथी बार काम कर रहे हैं। अजय का कहना है कि यह एक साफ सुथरी comedy मूवी है जो एक्टर और एक्ट्रेस दोनों को समान महत्व देती है। comedy सिर्फ मेल एक्टर्स के भरोसे नहीं चलती। हमारी फिल्म में चार पांच हीरो हैं, लेकिन एक्ट्रेस का भी उतना ही अच्छा रोल है। कुछ फिल्में होती हैं जहां मेल एक्ट्रेस डबल मीनिंग बातें करते हैं और महिलाओं को सिर्फ उसमें मज़े के लिए रखा जाता है, लेकिन हम इसमें विश्वास नहीं रखते। अजय ने आगे बताया कि पारिवारिक मनोरंजन के लिए आजकल बहुत कम फिल्में बन रही हैं। मैं अपनी हर फिल्म को एक परिवार के मनोरंजन के रूप में बनाए रखने की कोशिश करता हूं ताकि हर कोई उसे जाकर देखे। golmaal की चौथी मूवी के बारे में बताते हुए उन्होंने कहा कि मुझे मूवी का दूसरा Part इतना पसंद नहीं, लेकिन तीसरा Part अच्छा है। मुझे पहला और चौथा Part सबसे ज़्यादा पसंद है। टीम को उम्मीद नहीं थी कि दर्शकों को इस हद तक का यह फ्रेंचाइजी पसंद आएगी। मूवी ने सिर्फ थिएटर ही नहीं बल्कि टीवी पर भी अच्छा प्रदर्शन किया है। अब हम इसका पांचवा Part बनाने की उम्मीद कर रहे हैं। मूवी 20 अक्टूबर को रिलीज़ हो रही है। गौरतलब है कि इस मूवी के साथ ही 19 अक्टूबर को आमिर खान की सीक्रेट सुपरस्टार भी रिलीज़ हो रही है और बॉक्स ऑफिस को एक हिट मूवी की दरकार है। तो देखना दिलचस्प होगा कि इन दोनों मूवीज़ में से दिवाली पर बाजी कौन सी मूवी मार कर जाती है। आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको क्या लगता है कि इस दिवाली कौन सी मूवी हिट होगी। तब तक के लिए सब्सक्राइब करें चैनल और जुड़े रहें हमारे साथ, क्योंकि यहीं मिलती है आपको bollywood की हर खबर सबसे पहले।